अब देखो। फ़र्स्ट आएगी बेटे आपकी टाइट्रेशन ठीक है? फ़र्स्ट प्रैक्टिकल होता है टाइट्रेशन आपका। टाइट्रेशन में आपने एम लिखना है जो आपको लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, सबसे पहले आपकी मटेरियल रिक्वायर्ड या ऑपरेटर्स इसको कहते हैं। ठीक है? टाइट्रेशन में एक आपकी के एम एन ओ फोर और प्लस मोहर सॉल्ट की है। मैंने कल शेयर भी किया ग्रुप में, ये टाइट्रेशन है सिलेबस में मोहर सॉल्ट और K M N O four second titration है प्लस ऑक्सैलिक एसिड। KMnO4 आप किसमें लेते हो बेटे? ब्यूरेट में। ठीक है, ब्यूरेट में आपने क्या लेनी है? KMnO4 यहाँ पे। ठीक है, KMnO4 आपका इंडिकेटर भी होता है। ठीक, तो आपका अगर इंडिकेटर पूछा जाए तो ये क्या है? KMnO4 इस टाइट्रेशन में सेल्फ इंडिकेटर है, क्योंकि KMnO4 खुद ही अपना कलर चेंज करता है, आपको बाहर से इंडिकेटर डालने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये दोनों रिएक्शन जो होती हैं, दोनों टाइट्रेशन ऑक्सीडेशन बेस्ड है। समझ आ रही है? KMnO4 in acidic medium act as strong oxidizing agent. ये नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है और मोर सॉल्ट में जो फेरस है उसको फेरिक में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, और ऑक्सैलिक एसिड को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में चेंज कर देता है। इसमें KMnO4 oxidising agent की तरह एक्ट करता है। समझ आ गई? It is self oxidizing agent. अब इसके पहले इंडिकेटर से पहले लिखो, आपने इक्वेशन भी लिखनी होती है और इक्वेशन दोनों लिखनी होती है, वर्ड भी और आयनिक भी। समझ आ रही है? Aim, apparatus, equations and then indicator, उसके बाद आता है एंड पॉइंट। एंड पॉइंट दोनों रिएक्शन का सेम है। आप टाइट्रेशन फ्लास्क में मान लो आपने मोर सॉल्ट डाला, किसकी हेल्प से डालोगे बेटे? मेजरिंग सिलेंडर की हेल्प से। कितना डालोगे? ट्वेंटी एम एल अदरवाइज़ हम पिपेट से डालते हैं। अब नेक्स्ट टाइम आपको पिपेट से ही सिखाया जाएगा, क्योंकि अभी एक्सटर्नल ने आके बोल देना then we will do with pipettes only ठीक है? आप अभी मेजरिंग सिलेंडर से मोर सॉल्ट डालोगे ट्वेंटी एम एल इसमें। ठीक है? उसमें आपने सल्फ्यूरिक एसिड डालना होता है एक टेस्ट ट्यूब जिस जो टेस्ट ट्यूब डालनी होती है, वो पीछे ही अवेलेबल होती है। वहाँ पे जाके डलवानी है आपने विनय भैया से, आपने आप तो सीट्स पे ऑक्सैलिक एसिड अवेलेबल है, वो नहीं लेना होता। समझ सॉरी सल्फ्यूरिक एसिड आपने पीछे से जाके लेना होता है, क्योंकि वो एक डेफिनेट मोलर कॉन्सेंट्रेशन का बना होता है। ठीक है, वो विनय भैया अपने आप देते हैं। आपने 20 एम एल मोर सॉल्ट डाला, उसमें आपने एक टेस्ट ट्यूब सल्फ्यूरिक एसिड की डालनी होती है, क्योंकि आपने एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करना है। ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एक्ट करता है in the acidic medium K M N O four अकेला कुछ नहीं करता। तो आपने एक टेस्ट ट्यूब इसमें डलवानी होती है। डाल ली। अब इनिशियल क्या होगा बेटे? के एम एन ओ फोर रिएक्ट करेगा। जो वो रिएक्ट करेगा तो उसका पर्पल कलर चला जाएगा कि नहीं जाएगा? जाएगा ना। अब जब वो रिएक्ट करना बंद कर जाएगा, या हम कहें सारा मोहर सॉल्ट और ऑक्सैलिक एसिड रिएक्ट कर गया, तो पर्पल कलर शो करना शुरू कर देगा, क्योंकि तो रिएक्ट कर गया। समझ आ रही है? मैंने 20 एम एल मोर सॉल्ट लिया हुआ है और के एम एन ओ फोर उसके साथ रिएक्ट कर रहा है। अब जितना मोर सॉल्ट लिया हुआ है वो सारा रिएक्ट कर गया, पर्पल कलर अपना शो करेगा ही कलर, उसके बाद आप डालोगे तो इसमें तो एंड पॉइंट क्या आता है आपका? लाइट पिंक। अब पर्पल क्यों नहीं लिखते हम? क्योंकि देखो अब टाइट्रेशन फ्लास्क में आपने ये नोजल ऑन करी और ये के एम एन ओ फोर जा रहा है, ये रिएक्ट कर रहा है। मान लो 20 एम एल मोर सॉल्ट के लिए 20 एम एल आपको के एम एन ओ फोर रिक्वायर्ड है, तो ये टोटल कितना हो गया अभी इस टाइट्रेशन फ्लास्क में? 40 एम एल। इसके बाद एक भी ड्रॉप एक्स्ट्रा गई तो ये कौन सा कलर शो करेगा? इनिशियली तो लाइट पिंक ही करेगा, पर्पल है इसका मतलब आपने के एम एन ओ फोर बहुत ज्यादा डाल दिया, वो एंड पॉइंट नहीं है आपका। बात समझ आई है? होली खेलते हो ना, अगर होली में एक ड्रॉप भी आप कलर का डालोगे वो कलर शो करना शुरू कर देता है, चाहे लाइट करे। इनिशियली वो रिएक्ट करी जा रहा है उसके साथ, जब वो रिएक्ट करता जा रहा है तब अपना कलर शो नहीं करेगा, क्योंकि वो रिएक्ट कर रहा है। के एम एन ओ फोर रिएक्ट करेगा तो पर्पल कलर चला जाएगा इसका। जो चीज रिएक्ट ही करेगी वो कलर क्यों शो करेगी? वो एक नया कंपाउंड बना चुकी है जिसका कलर है ही नहीं।
और जब उसको मोर सॉल्ट अवेलेबल ही नहीं है या ऑक्सैलिक एसिड अवेलेबल ही नहीं है, वो अपना कलर क्यों शो करेगी अब करेगी। अब जब अवेलेबल नहीं है तो जो उसका असल कलर है वो शो करेगी। पर उस के एम एन ओ फोर को आपने प्योर फॉर्म में नहीं लिया। आपने उसको ऐड किया है एक सॉल्यूशन में जो 40 ml है। तो अगर एक ड्रॉप भी एक्स्ट्रा जाएगी तो इनिशियली वो लाइट पिंक कलर शो करेगा। बात समझ आई है? तो एंड पॉइंट आपका लाइट पिंक होता है। जहाँ पे लाइट पिंक आ जाए, इसका मतलब आपका अब ये एंड पॉइंट आ गया। मान लो आपने इनिशियल रीडिंग ली कुछ भी और ये यूज़ हो गया इतना, मान लो आपने इनिशियल टू ली और ये ट्वेंटी टू तक यूज़ हो गया तो आपकी इनिशियल रीडिंग क्या है? टू ट्वेंटी टू फाइनल है वॉल्यूम यूज़ क्या आ गया? Twenty M L twenty two minus two is twenty समझ आ रही है? स्टार्टिंग की रीडिंग पढ़ोगे टू है। फाइनल की रीडिंग पढ़ोगे ट्वेंटी टू है। तो ट्वेंटी टू माइनस टू आपका क्या हो जाएगा? वॉल्यूम यूज्ड समझ आ रही है? प्रैक्टिकल फाइल्स में रीडिंग होती है रीडिंग आपने एक बार लर्न भी कर लेनी है। समझ आ रही है? गॉट it अच्छा। जब आपको मोर सॉल्ट वाला मिले और आप मोर सॉल्ट ऐड करते हो, उसके बाद बेटे सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हो, तब हीटिंग की ज़रूरत नहीं होती। मगर जब ऑक्सैलिक एसिड वाला मिलता है, जब आप सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हो, उसके बाद आपको थोड़ी सी अपना टाइट्रेशन फ्लास्क हीट करने की ज़रूरत पड़ती है। बिल्कुल हल्का सा 60 डिग्री तक कहते हैं। 60 डिग्री का मतलब है आपने हीट की, फिर आप खुद ही टाइट्रेशन फ्लास्क को टच करके देख लेते हो, हल्का सा ल्यूक वार्म होता है, वो 60 डिग्री होता है। ठीक है, बहुत गर्म नहीं करना होता। इस रिएक्शन में आपको एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत है, ऑक्सैलिक एसिड में मोर सॉल्ट में एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत नहीं है। समझ आ रही है? अब आपका देखो एम हो गया, मटेरियल रिक्वायर्ड हो गया, इक्वेशन होगी, इंडिकेटर हो गया, एंड पॉइंट हो गया। उसके बाद आप क्या बनाओगे? ऑब्जर्वेशन का टेबल। ठीक है, ऑब्जर्वेशन का टेबल क्या है? कितना हमारा इनिशियल रीडिंग है के एम एन ओ फोर की, कितनी फाइनल है, तो ऐसे कितनी रीडिंग लिखनी होती है हमने? तीन। ठीक है, थ्री रीडिंग्स लिखनी होती है। थ्री रीडिंग वो भी कंकर्डेंट आनी चाहिए। प्रैक्टिकल फ़ाइल में मैं गलतियाँ देख रही हूँ, बच्चे लिख रहे हैं twenty two point two five पुरानी प्रैक्टिकल फ़ाइल से देखे टू फाइव आप कभी रीड नहीं कर सकते। ट्वेंटी टू पॉइंट टू हो सकता है, ट्वेंटी टू पॉइंट वन मैं कहती हूँ करेक्ट करो, फिर ऐसे कैसे मैम हमने पुराने से उतारा है, पुराने ने भी गलत किया बेटे, वो कौन सा इतने उस्ताद है।
ठीक है? टू फाइव आप रीडिंग नहीं ले सकते इसमें, तो ये गलती है। सेकंड, रीडिंग आपकी कंकर्डेंट होनी चाहिए। कंकर्डेंट का मतलब होता है रीडिंग, दो रीडिंग सेम आनी चाहिए, एक डिफरेंट आनी चाहिए। मीन कभी नहीं निकालते। आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में फर्स्ट चैप्टर आता है प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी। अगर आपकी रीडिंग बारी बारी चेंज हो रही है, मान लो फर्स्ट टाइम आपकी 22.5 आ गई, सेकेंड टाइम 23 आ गई, मतलब 5.5 एमएल का डिफरेंस आया, इसका मतलब आप एक्सपेरिमेंट गलत कर रहे हो कहीं। इतना डिफरेंस, वही वही सॉल्यूशन से ये एक्सटर्नल गलत मानेगा कि आपने गलत किया है। डिफरेंस आ जाए पॉइंट वन का, और कभी भी मीन नहीं निकलता रीडिंग का। रीडिंग का मीन कैसे निकलेगा? सॉल्यूशन भी वही है, सब कुछ वही है। आप ये कैसे कह सकते हो कि कौन सी रीडिंग? कंकर्डेंट का मतलब है, मान लो आपने तीन से चार रीडिंग ली, चार भी ले सकते हो, जो दो सेम मिलती हैं वो हम उठा लेते हैं बस। कि अगर मैंने तीन करी, मान लो एक बारी ट्वेंटी टू आया, दूसरी बारी ट्वेंटी टू पॉइंट वन आ गया, सेकेंड टाइम फिर ट्वेंटी टू आ गया, मीन्स ट्वेंटी टू बारी बारी रिपीटेडली आ रहा है, वो मेरी करेक्ट रीडिंग है। आपने मीन कभी नहीं निकालना होता है रीडिंग, और हर साल मीन की गलती करते हो आप। मीन कभी नहीं होता है ऑब्जर्वेशन टेबल्स में। समझ आ रही है? बुक्स में दिया होता है, ये जो आपकी जो मीन निकाल के देते हैं, मीन नहीं लेते। कई जो प्रैक्टिकल्स बुक में आगे दिया होता है वो मीन निकाली होती है उन्होंने, मीन कभी नहीं निकालते इसमें। मीन का मतलब आपका वन मार्क्स डिडक्ट हो गया कि आप अपने एक्सपेरिमेंट में एक्यूरेट नहीं हो। क्यों आपका पॉइंट फाइव एम एल की वेरिएशन आ रही है? वही सोल्यूशन है, हर बारी वही मिल रहा है, सोल्यूशन तो नहीं चेंज हुआ। तो अगर एक एम एल या पॉइंट फाइव एम एल का डिफरेंस आ रहा है, इसका मतलब आप ही गलत हो प्रैक्टिकल करने वक्त। समझ आ रही है? रीडिंग सेम सेम होनी चाहिए दो एटलीस्ट। ठीक है, अब आपने रीडिंग ले ली, ठीक है, के एम एन ओ फोर आपको पता चल गया, मान लो के एम एन ओ फोर पता चल गया ट्वेंटी एम एल और मोल सॉल्ट भी आपने ट्वेंटी एम एल लिया, ठीक है, तो आपने अब क्या लगानी है, उसके बाद ऑब्जर्वेशन टेबल ड्रॉ करने के बाद आपने कैलकुलेशन करनी होती है। कैलकुलेशन में आप क्या निकालते हो, मोलैरिटी। मोलैरिटी की इक्वेशन क्या होती है, M one V one upon N one is equal to M two V two upon N two. अब इन दोनों में से एक ही मोलैरिटी आपको गिवन होगी, ठीक है, जैसे मान लो इसकी गिवन है M by twenty, M by twenty का मतलब है ये वन बाई ट्वेंटी है, ठीक है? वॉल्यूम कितना है इसका? वॉल्यूम हमने 20 एम एल लिया मेजरिंग सिलेंडर से तो वॉल्यूम 20 हो गया। नंबर ऑफ़ मोल्स वो आप इक्वेशन से फाइंड आउट कर लोगे, जब आप बैलेंस करोगे तो कितने ऑक्सैलिक एसिड यूज़ हुए हैं, वो यहाँ पे लिख लोगे। N1 वो हो जाएगा। N2 वैसे के एम एन ओ फोर का इक्वेशन से पता चल जाता है। जब आप लर्न करना शुरू करोगे, आपको समझ आ जाएगी। अब वॉल्यूम यूज़ हमने निकाल लिया ऑब्जर्वेशन टेबल से तो इससे हम मोलैरिटी निकाल सकते हैं। तो आपकी मोलैरिटी आ जाएगी। तो आपका फ़र्स्ट पार्ट हो गया मोलैरिटी निकालना। समझ आ रही है? अब हम आगे तक भी पूछ सकते हैं, आपको पूछ सकते हैं मोलैरिटी के बाद स्ट्रेंथ निकालो। तो जिसकी मोलैरिटी उसकी स्ट्रेंथ निकालने के लिए आपको उसको मल्टीप्लाई करना होता है मोलैरिटी को उसके मोलर मास के साथ। जितनी भी मोलैरिटी की वैल्यू आती है उसको किससे मल्टीप्लाई करना होता है? उसके मोलर मास के साथ। तो आपको मोल, आप ये बिल्कुल रट के आना है कि हमें स्ट्रेंथ तक, हमें मोलैरिटी तक निकालना आना चाहिए। समझ आ रही है? ऐसे सब कुछ लिखना है आपने और लास्ट में क्या लिखना होता है इसके बाद? प्रिकॉशंस। प्रोसीजर आपने नहीं लिखना होता, क्योंकि प्रोसीजर आप परफॉर्म कर रहे हो। समझ आ रही है? तो लास्ट में क्या लिखोगे? आफ्टर कैलकुलेशन प्रिकॉशंस। ये हो गया आपका फ़र्स्ट एक्सपेरिमेंट टाइट्रेशन। समझ आ गई है? सेकंड होती है सॉल्ट एनालिसिस।
ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਲੱਗਦਾ ਕਿ
ट्वेंटी के आसपास, twenty twenty two,
ਠੀਕ
twenty one भी लगता है, कहीं एटीन भी लगता है, थोड़ी मोली मोलर कॉन्सेंट्रेशन वेरिएशन हो जाती है।
ਹੈ
हाँ। ऑक्सैलिक एसिड वास्ते घट भी लगता है डिपेंडिंग। अब आगे बेटे सॉल्ट एनालिसिस, एक एक्सपेरिमेंट आपने ये वाला लिखना है, ठीक है। सेकंड करना होता है उसके बाद सॉल्ट एनालिसिस, ठीक है। अब सॉल्ट एनालिसिस में आपने जैसे अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल में लिखे हैं, स्पेसिमन शेयर हुआ था ना, ठीक है, स्पेसिमन शेयर हुआ था आपको, सेम वैसे ही लिखना है आपने। देखो सबसे पहले आपको प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन लिखनी होती है, सब कुछ लिखा है उसमें।
प्रीलिमिनरी का मतलब है आप डॉक्टर के पास गए, देखो एग्जामिनेशन क्या है सॉल्ट एनालिसिस आपने कहा फीवर हुआ है। अब डॉक्टर को ये नहीं पता कि फीवर की वजह क्या है। ये टाइफाइड है, डेंगू है या नॉर्मल वायरल है। ठीक है? उसको नहीं पता। वो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन करता है आपका। आपका बाहर से फीवर चेक करेगा, आपको एक बार ही पैरासीटामोल दे देगा, खा के देखो। फिर बीच में आगे जाके एंटीबायोटिक देना शुरू कर देगा, फिर भी नहीं उतरा, फिर कहेगा ब्लड टेस्ट करवाओ, फिर उसके हिसाब से दवाई देता है। सेम सॉल्ट एनालिसिस है। पहले हम प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन करते हैं, हम कलर देखने की कोशिश करते हैं कि अगर कलर्ड है तो कलर्ड में कॉपर हो जाएगा, आयरन हो जाएगा, मैंगनीज हो जाएगा। अगर नहीं है कलर्ड, सारे कलर कलरलेस हैं तो हम कहेंगे ये ये सारे एब्सेंट है। हमारी ऑब्जर्वेशन क्या है, हमने अपनी आँखों से देखा कि हमारा जो सॉल्ट है वो व्हाइट कलर का है, इसलिए हम ये कहना चाहते हैं कि जितने भी कलर्ड हैं, जैसे कि कॉपर है, मैंगनीज है या कोबाल्ट है, जितने भी कलर्ड है वो सारे एब्सेंट है, निकल है, सब एब्सेंट कर दोगे आप। फिर उसके बाद आप ड्राई हीटिंग करते हो, आपकी पूरी स्कीम लिखी होती है सॉल्ट एनालिसिस जहाँ लिखते हो ना, कॉपी कैट बुक है, हाँ दो, हाँ लेके आओ। ऐसे ही आपने सेम ऐसे ही लिखनी है। ये देखो, आपने प्रीलिमिनरी में सबसे पहले फ़िज़िकल एग्जामिनेशन करी जिसमें आपने कलर कलर भी लिखोगे। फिर आपने किया ऑर्डर, ऑर्डर जैसे कि आपका सॉल्ट विनेगर जिसमें एसीटेट आयंस है, जिसमें एसीटेट होंगे तो विनेगर लाइक स्मेल दे देगा। तो जब कोई स्मेल वाला होगा तो आपको इसकी ये स्मेल आ रही है तो ये मे बी प्रेजेंट। अब डॉक्टर को अभी तक पता नहीं है डिज़ीज़ क्या है, वो अभी तक मे बी प्रेजेंट ही करी जा रहा है। It may be present, it may be absent. समझ आ रही है? ऑर्डर देखा, स्मेल देखा, आप बोलोगे वहाँ में विनेगर लाइक स्मेल आ रही है तो एसीटेट मे बी प्रेजेंट। हाँ जी बेटे, आपको टाइम नहीं होता इतना, तभी आपको बोला जाता है कि ये रेडिकल पहचान लो आप। बच्चे बहुत शार्प होते हैं हर साल, वो देख के सॉल्ट पहचान जाते हैं कौन सा। अब आपको यही शार्प होना चाहिए पड़ेगा। वो सीधा प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन नहीं करते बेटे। Trick is that do wet analysis, लिखना होता है, वेट एनालिसिस करना होता है। देखो फिर हम करते हैं ड्राई हीटिंग, सब ऐसे लिखना आपने। ड्राई हीटिंग में हमने गैस इवॉल्व करी, अगर गैस ब्राउन कलर की है जैसे वो नाइट्रेट हो सकता है, अगर कलरलेस है तो जो कलर्ड गैसेस हैं सारी एब्सेंट कर दोगे। फिर सब्लिमेट, सब्लिमेट का कैसी डेंसिटी कैसी आप देखते हो, तो ये सारे charcoal cavity test, flame test और बोरेक्स बी टेस्ट सब लिख लेने। ये सारे प्रीलिमिनरी है, ठीक है, ये लिखने के लिए होते हैं, इतना टाइम नहीं होता एग्ज़ाम में। हम सीधा पेपर में शुरू करते हैं, लिखना सब कुछ है, सीधा शुरू करना है वेट एनालिसिस। अब डॉक्टर है, मेरी बात सुनो, आपको वायरल हुआ है, एक एक डॉक्टर है जिसने पहले दिन ही कह दिया ब्लड टेस्ट करवा के आओ, उसको जल्दी रिज़ल्ट पता चल जाएगा।
तो हम वो डॉक्टर हैं, हम पहले ब्लड टेस्ट करते हैं। समझ आ रही है? Got it? First day he blood test कर देते हैं। हमने preliminary, we have to write down because we have to get marks, but if we will diagnose the disease first, we know it. तो वो डायग्नोज करने के लिए क्या करोगे आप? वेट एनालिसिस करोगे, सीधा लिखोगे सब कुछ। वेट एनालिसिस एसिडिक के लिए क्या करते हो? वेट एनालिसिस में प्रीलिमिनरी लिखने के बाद एसिडिक की पहले वेट एनालिसिस होती है। एसिडिक में तीन टेस्ट आप याद करते हो, dilute sulphuric acid, concentrated sulphuric acid और लास्ट इज इंडिपेंडेंट। ठीक है, आप टेस्ट ट्यूब में आपको सॉल्ट मिला है, आपने टेस्ट ट्यूब ली, उसमें हमने डाइल्यूट सॉल्ट लिया, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल दिया। सॉल्ट जैसे आजकल आपको चाइना डिश में मिलता है, ऐसे नहीं मिलता, आपको छोटे छोटी अपनी अपनी इंडिविजुअल मिलेंगी, वहाँ पे अपने इंडिविजुअल खराब नहीं करना और एक्स्ट्रा नहीं मिलता। ठीक है, थोड़ा सा सॉल्ट लिया, उसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल लोगे। अब डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ चार ही देते हैं। अब आपकी सिलेबस में थ्री बेसिक रेडिकल है, लेड, अमोनियम, एल्यूमिनियम। अब एल्यूमिनियम, लेड और अमोनियम के साथ क्या प्रेजेंट है आपको पेन डाउन करेगा एक ग्रुप, सबको बताएगा। ठीक है, मान लो लैब में लेड कार्बोनेट अवेलेबल है या अमोनियम कार्बोनेट अवेलेबल है, ऐसा कुछ अवेलेबल है। ठीक है, अब मान लो कार्बोनेट का सॉल्ट है, मान लो आपको अमोनियम कार्बोनेट पेपर में आ गया, जस्ट इमेजिन आपने टेस्ट ट्यूब में सॉल्ट लिया है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला, एफरवेसेंस होगी, तो आप बोलोगे कार्बोनेट में भी प्रेजेंट। फिर कार्बोनेट का कंफर्मेटरी टेस्ट लगाओगे, मैग्नीशियम क्लोराइड, फिनोफ्थलीन, ऐसे टेस्ट लगाने शुरू करोगे। फिर आप उसका क्या लिखोगे, पहले तो हमने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला, आपकी इन्फ्रेंस, आपने ऑब्जर्व क्या किया पहले तो, एफरवेसेंस इज प्रेजेंट या colourless gases wall which turn lime water milky, जो भी लाइन लिखी है वो वैसे ही याद करके आनी है। फिर कार्बोनेट में बी प्रेजेंट। उसके बाद हमने क्या किया, हमने कंफर्मेटरी टेस्ट लगाए। कंफर्मेटरी आपने तीन लिखने होते हैं, तीन लगाए, चाहे लगाए नहीं लगाए नहीं, एक लगाया वो आपकी मर्जी। तभी बच्चों को बोला जाता है तीन लैब में करके देखा करो हर चीज के, जो आपकी सेंस ऑर्गन एक पर्टिकुलर परसीव करती है ना, वो सबसे पहले लगा के देखा करो, वो आपकी सेंस ऑर्गन परसीव करती है, हमारी नहीं है, क्योंकि आपने इंडिविजुअल टेस्ट परफॉर्म करने होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपने वो लगा के देखना होता है जो आपने लैब में सबसे बेहतरीन आपका टेस्ट आया होता है। तो आप करते नहीं हो तो हम ही लगे रहते हो कि क्या हो रहा है। ठीक है, अब तीन टेस्ट लिखने होते हैं और एक टेस्ट का जिसका बेस्ट रिजल्ट है, जैसे फिनोफ्थलीन अच्छा रिजल्ट दे देते हैं या आपके व्हाइट पीपीटी आ जाते हैं कार्बोनेट के, कुछ अच्छे रिजल्ट्स हैं।
वो लिख लेना है तो हमारा एसिडिक रेडिकल निकल जाता है। इसके अलावा डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ नाइट्राइट भी देता है, सल्फाइड भी देता है, सल्फाइट भी देता है। सल्फाइड की सफोकेटिंग सल्फर लाइक स्मेल होती है। अब ये आपकी सेंस ऑर्गन परसीव करती है कि वो वो स्मेल कैसी है। अब मैं तो बोल दूँगी सफोकेटिंग है, मुझे तो पता है कैसी है, पर आप जब तक अपनी सेंस ऑर्गन से नहीं देखोगे आपको क्या पता, वो करते ही नहीं आप सीरियसली। समझ आ रही है? अब सल्फर की रोटन एग लाइक स्मेल है सल्फाइड की, अब मैं बोल रही हूँ रोटन एग लाइक है, अगर आपने स्मेल और सल्फाइड तो देख ही पहचान आ जाती है, वो एग शेल जैसा उसके एक वो होते हैं सॉल्ट के, ठीक है। अच्छा, अगर कुछ ना हुआ डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल के, फिर आप फिर से सॉल्ट लोगे, अब आप उसमें कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डालोगे, तो पहले मान लो आपके डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल के कुछ नहीं हुआ, तो आप उसकी ऑब्जर्वेशन क्या है, नो गैस इवॉल्व, तो जितने भी डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड वाले वो सारे एब्सेंट हो जाएँगे, carbonate, sulphide, sulphite and nitrite is absent लिख दोगे। फिर हमने सेकंड स्टेप किया, डॉक्टर स्टेप बाय स्टेप जाता है, ना कि ये नहीं कि हमें किसी की थ्रू एजेंट से पता चल गया कि ये सॉल्ट है तो हमने सीधा सॉल्ट लिख दिया कि ये कॉन्सेंट्रेटेड के साथ देने वाला रेडिकल है। नहीं, आपने पहला स्टेप किया है, पहले आपने प्रीलिमिनरी किया, लिखना है पेपर में, हमने डाइल्यूट करके देखा हमें कोई रिजल्ट नहीं आया, इसलिए हम कॉन्सेंट्रेटेड की तरफ मूव करें। समझ आ रही है? अब आप कॉन्सेंट्रेटेड डाल लोगे, मान लो आपको वॉयलेट फ्यूम्स आ गई तो आप कहोगे आयोडाइड में भी प्रेजेंट, मान लो आपको रेडिश ब्राउन फ्यूम आ गई, आप बोलोगे ब्रोमाइड में भी प्रेजेंट, मान लो आपको ब्राउन फ्यूम्स आ गई, आप बोलोगे नाइट्रेट में भी प्रेजेंट। और ज्यादातर नाइट्रेट की फ्यूम्स विदाउट हीटिंग नहीं आती, तो जब भी आप एक बारी कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डालते हो, एक बारी टेस्ट ट्यूब को हीट करके देख लिया करो। अब मान लो आपको फिर से कोई कुछ नहीं हुआ, हमने डाइल्यूट किया, हमें कुछ नहीं मिला, हमारी ऑब्जर्वेशन हमने ऑब्जर्व किया, कुछ नहीं हुआ, तो हमने डाइल्यूट वाले सारे एब्सेंट कर दिए। अब हमने कॉन्सेंट्रेटेड डाला, अब भी कुछ नहीं हुआ, तो हमने कॉन्सेंट्रेटेड वाले सारे एब्सेंट कर ली, chloride, bromide, acetate, oxalate, iodide सब एब्सेंट कर दिए, नाइट्रेट सब एब्सेंट कर दिए। फिर हम क्या करेंगे, हमने फिर से सॉल्ट लिया, इंडिपेंडेंट लगाया। इंडिपेंडेंट में हम आपको सल्फेट ही देते हैं, सीधा बेरियम क्लोराइड टेस्ट होता है, व्हाइट पीपीटी आ जाते हैं, दो टेस्ट लिखो, खत्म कहानी। समझ आ गई? तो आपका एसिडिक रेडिकल निकल जाता है। गॉट it? अब आ जाते हो आप बेसिक रेडिकल की तरफ। अब बेसिक रेडिकल की को हमने इसमें तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, कॉन्सेंट्रेटेड और इंडिपेंडेंट उसको ग्रुप्स में बांटा हुआ है, ठीक है, ग्रुप्स में बांटा हुआ है।
जैसे कि आप सबसे पहले ओएस बनाते हो। ओएस का मतलब है सॉल्ट लेते हो बेसिक का स्टार्ट करने के लिए सॉल्ट लिया, उसको वाटर में डाला। वाटर डाल दोगे टेस्ट ट्यूब में। उसके बाद उसमें आप डालते हो बेटे डाइल्यूट डाइल्यूट एचसीएल ठीक है? आपको व्हाइट पीपीटी आते हैं। तो आप लिखते हो लेड में भी प्रेजेंट अगर व्हाइट आ गए तो लिखोगे लेड में भी प्रेजेंट अगर नहीं आए तो लेड एब्सेंट है। बट ऑब्वियस ठीक है? लेड में भी प्रेजेंट फिर लेड का वैसे ही कंफर्मेटरी टेस्ट गिवन होंगे। तो आपने वो कंफर्मेटरी टेस्ट लगा के देखने होते हैं, उनको याद भी करना होता है। जैसे कि एसिडिक रेडिकल के कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं बेसिक रेडिकल के भी कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं। आप जब स्कीम लिखते हो, अब अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल खोल लो, आपको सब समझ आएगा। जो पीछे आपने पेजेस भरे हैं ना, वो स्कीम वाइज स्कीम ही भरे हुए हैं। कि हमने पहले ये वेट की तो लेड आ गया। अब लेड के व्हाइट पीपीटी आए तो लेड के आपने कंफर्मेटरी टेस्ट लिखे होंगे, आपने देखना आज प्रैक्टिकल फ़ाइल जाके। ठीक है? फिर उसके बाद हमारा टोटल सॉल्ट क्या है? मान लो आपका सॉल्ट था, मैंने आपको लेड क्लोराइड दिया तो क्लोराइड की आपको बड़ी गंदी स्मेल आई थी, फिर आपने उसका भी कंफर्मेटरी टेस्ट लगाया था। आपको इधर से पता चल गया लेड है एसिडिक रेडिकल भी पता चल गया बेसिक भी पता चल गया तो सॉल्ट क्या है? लेड क्लोराइड आपको सॉल्ट ही तो बताना होता है हमें। मान लो व्हाइट पीपीटी नहीं है जस्ट इमेजिन तो आप बोलोगे group one radical lead is absent समझ आ रही है? अब आ जाओ, उसके बाद ग्रुप टू का रिएजेंट होता है एच टू एस अब इसके जो रेडिकल होते हैं वो लेड ही है। लेड हम फ़र्स्ट ग्रुप में दे देते हैं, इसलिए सेकंड ग्रुप में हम इसको एब्सेंट ही करते हैं। और आर्सेनिक है, आर्सेनिक पॉइजनस है, इसलिए आपको देते ही नहीं है। और कॉपर है, कलर्ड है सीबीएसई नहीं देने देते। तो आपका इसका मतलब ग्रुप टू मिलना ही नहीं है। पर हमने स्कीम में लिखना है, हमने एग्ज़ाम में पूरा लिखना है कि हमारे व्हाइट पीपीटी नहीं आए थे, इसका कारण लेड एब्सेंट हो गया। अब ग्रुप टू में भी कोई पीपीटी नहीं आए, इसलिए ग्रुप टू के तीनों एब्सेंट हो गए, लेड भी एब्सेंट हो गया, कॉपर भी एब्सेंट हो गया, आर्सेनिक भी एब्सेंट हो गया। हमने चाहे करना है नहीं करना, हमने लिखना है, क्योंकि हमें पता है कि ग्रुप टू के आएँगे नहीं, तो ग्रुप टू के एग्ज़ाम में टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक सीबीएसई नहीं देता, एक पॉइजनस है, और एक आपका क्या हो जाता है बेटे, that is in the group one.
समझ आ गई? अब उसके बाद ग्रुप थ्री की तरफ़, ग्रुप थ्री में डालने से पहले हमें इसको HNO3 डालना पड़ता है कि हम H2S boil off करें। जब आपने H2S डाली नहीं है तो आपको बॉयल ऑफ़ किसको करना है? पहले मुझे ये बात बताओ। नहीं डाली ना? पर आपने स्कीम में लिखना है कि हमने डाली थी। हमें अंदर से पता कि ग्रुप टू नहीं आएगा। पर स्कीम में सब कुछ लिखना होता है रिटर्न वर्क में एवरीथिंग क्योंकि क्योंकि सीबीएसई कलर नहीं देने देता। अदरवाइज़ पहले कलर देने देते थे तो बच्चे एच टू एस भी पास करते थे हीटिंग भी करते थे। जब अब से कलर बंद हुए हैं, इसलिए आपको एच टू एस डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती इसके लिए। समझ आ रही है? जब हमने एच टू एस पास ही नहीं करवाई तो नाइट्रिक एसिड डाल के बॉयल ऑफ़ क्यों करें? पर स्कीम में आपने लिखना है। अब हमने क्या किया? हमने वही सॉल्यूशन लिया जिसमें एच टू एस पास करवाई थी, उसमें हमने एच एन ओ थ्री डाला, उसको बॉयल ऑफ़ किया तो कार्बन डाइऑक्साइड जो भी गैसेज है वो अलग होगी। ठीक है? अब उसको नेक्स्ट ग्रुप रिएजेंट डाला अमोनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड इसी में जिस टेस्ट ट्यूब में एचसीएल डाला हुआ है, उसी टेस्ट ट्यूब में ही डाला अमोनियम हाइड्रोक्साइड अमोनियम क्लोराइड एच वाला तो स्किप कर देंगे हम। हम डालेंगे क्या अब? अमोनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम हाइड्रोक्साइड हम एक्सेस में डालते हैं। क्लोराइड ना भी डाले चल जाता है, हाइड्रोक्साइड एक्सेस में होना चाहिए। ठीक है? तो आपको एल्यूमिनियम और आयरन होते हैं इनमें दो रेडिकल। एल्यूमिनियम के जिलेटिनस व्हाइट पीपीटी आते हैं। आयरन फिर से हम नहीं देखेंगे क्योंकि आयरन के सॉल्ट कलर्ड होते हैं। तो फिर सीबीएसई नहीं देने देती। समझ आ रही है? और एल्यूमिनियम के पीपीटी कैसे आते हैं? जिलेटिनस व्हाइट जैसे जेलसी बनी हुई है ना, वैसे आते हैं। इसका मतलब अगर देखा जाए तो हमारे पास लेड और एल्यूमिनियम बचे, एक ये व्हाइट है, एक ये जिलेटिनस व्हाइट है, और एक बचा अमोनियम। वो इन सब प्रोसीजर में नहीं आता। जब आपको सॉल्ट मिलता है, अमोनियम एक ज़ीरो ग्रुप को बिलोंग करता है, उसके टेस्ट अलग से करने पड़ते सॉल्ट मिला, सबसे पहले अमोनियम के टेस्ट लगा के देख लेते हैं। समझ आ रही है? तो तीन हो गए ना ये, अमोनियम, लेड और एल्यूमिनियम। ठीक है, अमोनियम का अलग से लगा के देखोगे, बाकी स्कीम ऐसे चलेगी। अब एल्यूमिनियम के अगर जिलेटिनस व्हाइट पीपीटी आ गए तो इसके कंफर्मेटिव लिखोगे, और एंड में क्या लिख दोगे कि हमारा रेडिकल ये है, जो भी है, सॉल्ट जो आया वो है। गॉट द पॉइंट? हाँ जी।
हाँ हाँ और अमोनियम क्लोराइड, ठीक है? इतनी बात समझ आई? ये आप, अब ये सब कुछ लिखना है, ये याद करना है कि कैसे कैसे स्कीम लिखनी है। कुछ भी छोड़ना नहीं है। फ्लेम टेस्ट, ये टेस्ट, क्योंकि सीबीएसई ने रिटर्न काम देखना आपका। रिटर्न काम शुड बी अप्रोप्रिएट वहाँ पे आपके पेपर जाने हैं वहाँ पे। रिटर्न काम में कोई भी एक सिंगल मिस्टेक जिसको कहते हैं ना, हम करने नहीं देते बच्चों को। समझ आ रही है? दो गए थर्ड आ जाओ। थर्ड मैंने क्या बोला आपको? फैट और कार्बोहाइड्रेट होते हैं। उनको देख के ही आपने तीन टेस्ट लिख देने तीन टेस्ट याद ही करके आने हैं। टेस्ट तीनों याद कर लेने हैं। तीनों की ऑब्जर्वेशन याद कर लेनी है। तीनों की इन्फ्लुएंस क्या है? Carbohydrate is present carbohydrate is present carbohydrate present fat is present fat is present fat is present ये इन्फ्लुएंस होगी। ऑब्जर्वेशन क्या है? फैट को तो देख के पता चलेगा। अब पहला वो स्पोर्ट टेस्ट होता है उसका। पेपर में लगाया, वो क्या आ जाता है? घी का स्पोर्ट बन जाएगा। तो जी जी फैट इज़ प्रेजेंट फैट बेटा आपको घी देंगे, घी देख के पता चल जाना आपको क्या है। बस। बेटे तीनों टेस्ट लिखने हैं। जो टेस्ट आपके फाइल्स में लिखे हुए हैं। देखो आपके ग्रुप में भी स्नैप भेजी थी हमने, ग्रुप देखा था? डिस्कशन ग्रुप में देखी थी पुनीत ने डाली थी। हाँ तो लिखने वाले में आपने टेस्ट मान लो, आप फैट का फ़र्स्ट टेस्ट है आपका स्पोर्ट टेस्ट। तो आप किस टेस्ट के बारे में सबको लिखोगे? हमने हमारा जो है फैट लिया, उसको हमने पेपर पे डाला, उसका ऐसे ऐसे रगड़ा तो वहाँ पे स्पोर्ट रह गई। ठीक है? तो हमने क्या देखा, हमारी ऑब्जर्वेशन क्या है? वहाँ पे कि फैट की स्पोर्ट रह गई है। तो आपकी इन्फ्लुएंस क्या है? जैसे कि आप सॉल्ट एनालिसिस में टेबल बनाते हो ना सेम इसका टेबल बनाना होता है। सेम वैसे ही, इसके भी तीन टेस्ट लिखने होते हैं, तीन ऑब्जर्वेशन तीन सेम ऐसे टेबल बनेगा। ये देखो ये देखो टेस्ट फॉर कार्बोहाइड्रेट बेटे concentrated sulphuric acid test Molisch test Fehling test Benedict test Tollens test iodine test so many test are given इसमें से तीन टेस्ट आपने कोई भी लिख देने और लास्ट में लिख लेते हैं कार्बोहाइड्रेट इज़ प्रेजेंट बहुत सारे टेस्ट होते हैं बेटे, कोई भी तीन। स्टार्च आयोडीन वाला तो आप बचपन से करते आ रहे हो। बायो में हमेशा ही करते आए हो। समझ आ रही है? और ये वाला प्रैक्टिकल टू मार्क्स का होता है। गॉट द पॉइंट अच्छा अब इन टेस्ट को लिखने के लिए अपनी प्रैक्टिकल फाइल्स में या तो ये पीछे लिख लेना, क्योंकि पीछे आपकी बेटे सॉल्ट एनालिसिस पूरी नहीं आती तो हम बच्चों कहते हैं ये टेस्ट यहाँ पे तीन लाइंस लगा के लिख लो। क्योंकि आपकी सॉल्ट एनालिसिस में ही पेज भर जाने हैं तो यहाँ ही लाइंस लगा लेना और यहाँ पे लिख लेना कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स के। समझ आ गई?